नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मनविंदर और मेरे चैनल पे आप सभी लोगों का बहुत-बहुत स्वागत है। pegasus जासूसी मामले से जुड़ी नौ अर्जियों पे सुप्रीम कोर्ट ने आज यानी कि गुरुवार को सुनवाई की है। ये अर्जियां पत्रकारों, वकीलों, सामाजिक कार्यकर्ताओं और एडिटर गिल्ड्स ऑफ इंडिया की तरफ से दायर की गई हैं। पिटिशनर की मांग है कि pegasus मामले की एसआईटी जांच करवाई जाए। इस केस की सुनवाई करते हुए चीफ जस्टिस एनवी रमन्ना ने कहा है कि इस केस की सुनवाई करते हुए एनवी रमन्ना ने कहा है कि अगर जासूसी से जुड़ी हुई रिपोर्ट सही है तो यह गंभीर आरोप है। साथ ही पेटिशनर ने कहा है कि वे अपनी अर्जियों की कॉपी केंद्र सरकार को भेजें। इसकी अगली सुनवाई मंगलवार को होगी। सुनवाई के दौरान चीफ जस्टिस ने कहा कि जासूसी की रिपोर्ट 2019 में सामने आई थी, लेकिन यह पता नहीं चला कि इसके बारे में किसी ने ज़्यादा जानकारी जुटाने की कोशिश की है या नहीं। आज ही एक पिटिशनर ने कहा है कि मैं हर केस के तथ्य को नहीं देख रहा, कुछ लोग दावा कर रहे हैं उनके फ़ोन इंटरसेप्ट किए हैं, तो ऐसी शिकायतों के लिए टेलीग्राफ एक्ट है। पत्रकार एन राम और शशि कुमार की तरफ से पैरवी कर रहे वकील सिब्बल ने कपिल सिब्बल ने कोर्ट में कहा कि pegasus एक खराब तकनीक है जो हमारी जानकारी के बिना हमारी ज़िंदगी में दाखिल हो जाती है। यह हमारी निजता, गरिमा और हमारे गणतंत्र के मूल्यों पर हमला है। सिब्बल ने कहा कि स्पाईवेयर सिर्फ सरकारी एजेंसियों को ही बेचा जाता है, निजी संस्थाओं को नहीं बेचा जा सकता। सिब्बल ने यह भी दलील दी कि पत्रकार, संवैधानिक संस्थाएं, अदालत के अधिकारी और शिक्षाविद तक स्पाईवेयर के टारगेट पे थे। ऐसे में सरकार का जवाब देना है कि स्पाईवेयर किसने खरीदा, हार्डवेयर कहाँ रखा गया है और सरकार ने एफआईआर दर्ज क्यों नहीं की। मैं कहना चाहता हूं कि सरकार को नोटिस जारी किया जाए। एक शिक्षाविद की तरफ से पेश वकील श्याम दीवान का कहना था कि इस मामले की अहमियत बहुत ज़्यादा है, इसलिए स्वतंत्र जांच कराई जाए। इस केस में सबसे ज़्यादा स्तर के ब्यूरोक्रेट्स के जरिए जवाब दिया जाना चाहिए। इसके लिए कैबिनेट सेक्रेटरी को नियुक्त करने की प्राथमिकता से विचार किया जाना चाहिए। वहीं कुछ पत्रकारों की तरफ से पेश वकील अरविंद दत्तर ने कहा कि लोगों की निजता बहुत इंपॉर्टेंट होती है और प्राइवेसी का ख्याल रखा जाना चाहिए। पेटिशनर ने अपील की कि pegasus मामले की जांच सुप्रीम कोर्ट के रिटायर या मौजूदा जज की अध्यक्षता में गठित एसआईटी से करवाई जाए। केंद्र को ये बताने के लिए कहा जाए कि क्या सरकार या फिर उसकी किसी एजेंसी ने डायरेक्ट और इनडायरेक्ट वे में जासूसी के लिए pegasus स्पाईवेयर का इस्तेमाल किया है? क्या pegasus स्पाईवेयर का लाइसेंस लिया गया है? पेटिशनर ने यह भी कहा कि मिलिट्री ग्रेड के स्पाईवेयर से जासूसी करना निजता के अधिकार का उल्लंघन है। पत्रकारों, डॉक्टर्स, वकील, एक्टिविस्ट, मंत्रियों और विपक्षी दलों के नेताओं के फोन हैक करना बोलने की आज़ादी के अधिकार से समझौता करना है। मैं आपको बता दूं कि pegasus विवाद है क्या। खोजी पत्रकारों के अंतर्राष्ट्रीय ग्रुप का दावा है कि इजरायली कंपनी एनएसओ के जासूसी सॉफ्टवेयर pegasus से 10 देशों में 50,000 लोगों की जासूसी हुई है। भारत में अब तक 300 नाम सामने आ चुके हैं जिनके फोन की निगरानी की गई। इनमें सरकार में शामिल मंत्री, विपक्ष के नेता, पत्रकार, वकील, जज, कारोबारी अफसर और वैज्ञानिक एवं एक्टिविस्ट शामिल हैं। तो दोस्तों, ये थी pegasus से जुड़ी हुई खबर। आप मेरे चैनल के साथ बने रहिए और देते रहिए अपनी कीमती राय मेरे कमेंट बॉक्स में। और हाँ, अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और मुझे ये भी बताएं कि आपको मेरा कंटेंट कैसा लगा है। जय हिंद, जय भारत।